आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone. So the question is what type of question should be asked to students in the examination? Students से examination में किस टाइप के क्वेश्चंस पूछने चाहिए ये आपको बताना है और इसके लिए आपको चार ऑप्शंस दे रखे हैं। तो सबसे पहले तो पता होना चाहिए आपको कि जो भी Teaching लर्निंग प्रोसेस होता है उसका जो मेन पर्पस होता है वो आपको ये चेक करना होता है कि टीचर ने कितना पढ़ाया है और बच्चों ने उसको कितना एक्वायर किया है, कितना अडॉप्ट किया है, कितना उसको अंडरस्टैंड किया है, कितना वो सीखे हैं, ठीक है। तो बेसिकली हमें ये पता करना होता है एग्जाम के थ्रू कि नॉलेज कितनी गेन की है लर्नर ने, जो, जो भी टीचर ने उसे पढ़ाया है, ठीक है। तो अगर मैं देखूं कि examination जो है वो हम क्यों लेते हैं, उसके अगर मैं रीज़न देखूं तो एक तो हमें स्टूडेंट्स को इवेल्युएट करना होता है, उनका मूल्यांकन करना होता है कि वो जो है वो कितना सीखे हैं, ठीक है। इवेल्युएट करना होता है हमें स्टूडेंट्स को examination के थ्रू और उन्हें क्या देना होता है, ग्रेड देने होते हैं, ठीक है। सेकंड है हम उन्हें स्टूडेंट को मोटिवेट करना चाहते हैं ताकि वो पढ़ाई करें। अगर हम एग्जाम नहीं कराएंगे तो स्टूडेंट्स के पास कोई रीज़न नहीं होगा कि उन्होंने जो कुछ भी क्लास में पढ़ा है उसको वो रिकॉल करें, मेमोराइज करें ताकि उनके यूज़ में आए। तो स्टूडेंट्स को मोटिवेट करने के लिए एग्जाम जो होते हैं बहुत ज़रूरी होते हैं। तीसरा हो जाएगा स्टूडेंट्स की लर्निंग में वेराइटी होनी चाहिए, ठीक है। एक तरह की लर्निंग एक्टिविटी है, एग्जाम क्या है, एक तरह की लर्निंग एक्टिविटी ही है, स्टूडेंट्स उससे सीखेगा, ठीक है, अलग पर्सपेक्टिव से दे-, उसको क्वेश्चन पेपर को देखेगा, उसने जो भी लिखा, अ, जो भी समझा है, अंडरस्टैंड किया, उसको अपने तरीके से लिखेगा। तो ठीक है, वैरायटी स्टूडेंट्स की लर्निंग में वैरायटी ऐड करता है, ऐड वैरायटी इन लर्निंग, ठीक है। ये सारे जो पर्पस हैं वो examination के पर्पस हैं कि हमें एग्जाम क्यों लेना चाहिए। फिर हमें क्या पता चलेगा, स्टूडेंट की वीकनेस पता चलेगी कि हाँ स्टूडेंट जो है वो इस टॉपिक में वीक है या इस टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग उसको कम है, तो हम वीकनेस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं और उसको करेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए एग्जाम बहुत ज़रूरी है, identify weakness and correct them, ठीक है। हमें पता चल पाएगा एग्जाम के थ्रू कि स्टूडेंट जो है वो किस सब्जेक्ट में, किस टॉपिक में लैक कर रहा है, किस, किस सब्जेक्ट में उसकी समझ जो है वो कम है, करेक्ट देम, ठीक है। ये एक पर्पस हो जाएगा एग्जाम का। इस तरह से एग्जाम के बहुत सारे पर्पस होते हैं और आपको अपनी Teaching का फीडबैक भी मिल जाएगा कि हाँ आपने क्लास में स्टूडेंट्स को जो पढ़ाया है स्टूडेंट उस चीज़ को कितना अंडरस्टैंड कर पाए हैं। तो ये भी एक basic चीज़ हो जाएगी कि आपको फीडबैक मिल जाएगा अपनी Teaching का, ठीक है, फीडबैक ऑन योर Teaching. तो ये सारे पर्पस जो है वो किसके हो जाएंगे, एग्जाम के हो जाएंगे। अब एग्जाम हम ले रहे हैं तो किसी भी अच्छे एग्जाम की क्या होनी चाहिए क्वालिफिकेशन। अगर हम कह रहे हैं कि एग्जाम जो है वो अच्छा एग्जाम हो, इसके लिए सबसे पहले तो क्या होना चाहिए, इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए सारे स्टूडेंट्स को। अगर मैं गुड एग्जाम की बात करूं कि हाँ गुड एग्जाम हम मैं किसे कहूँगी कि हाँ ये एग्जाम जो था या ये examination जो था वो एक एग्जा-, अच्छा एग्जाम था, तो उसके लिए सबसे पहला जो होना चाहिए सारे स्टूडेंट्स को क्या मिलना चाहिए, इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, ठीक है, इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए।
इक्वल अपॉर्चुनिटी, ठीक है। अब इक्वल अपॉर्चुनिटी के लिए क्या ज़रूरी है कि स्टूडेंट से सब्जेक्टिव क्वेश्चंस ना पूछे जाएं, क्योंकि सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में स्टूडेंट जो होगा वो आंसर अलग-अलग तरीके से लिखेंगे सारे स्टूडेंट्स, ठीक है। अब उनको जिस तरह से चेक करना है टीचर्स को, बायसिंग हो सकती है उसमें, टीचर जब भी उसको चेक करेगा तो बायसिंग हो सकती है, ठीक है। दूसरा हमें क्या चाहिए, कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, ठीक है, कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और कंसिस्टेंसी भी हमें कैसे मिलेगी, अगर हम क्वेश्चन पेपर ऑब्जेक्टिव टाइप का बनाएंगे, इसमें भी ऑब्जेक्टिव टाइप का पेपर बनाएंगे तो बराबर अपॉर्चुनिटी मिलेगी, क्योंकि ऑब्जेक्टिव में आंसर या तो गलत होगा या सही होगा, या तो फुल मार्क्स होंगे या जीरो मार्क्स होंगे, तो किसी भी तरह की बाइसिंग नहीं हो पाएगी, कंसिस्टेंसी बनी रहेगी, ठीक है। तो ये भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में ही हो सकता है, ठीक है। और नो बाइसिंग हो जाएगा, इसमें बायसिंग नहीं हो पाएगी, ठीक है, नो बायसिंग, नो बायस, किसी तरह का ये नहीं है कि टीचर ने एक स्टूडेंट को नंबर ज़्यादा दे दिए, एक को कम दे दिए, तो ये काम सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में ऐसे काम हो सकते हैं, ठीक है। तो हमें क्या यू, हमें हमेशा यूज़ करना चाहिए कि मल्टीपल क्वेश्चन टाइप हम दें, ताकि स्टूडेंट्स के पास रीज़न हो या तो फुल मार्क्स लेने का या जीरो मार्क्स लेने का, और सबके पास इक्वल अपॉर्चुनिटी रहेगी। और टाइमली वाली बात भी हो जाएगी, क्योंकि सब्जेक्टिव पेपर में काफ़ी टाइम लगता है, ऑब्जेक्टिव पेपर में टाइम भी ज़्यादा नहीं लगता है, जल्दी हो जाता है, और पूरा प्रोसेस जो होता है वो ट्रांसपेरेंट रहता है, ठीक है। तो ये जो हैं जितने भी पॉइंट मैंने पढ़े, ये सारे पॉइंट्स तभी वैलिड हैं जब हमारे क्वेश्चन पेपर में ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस हों। तो हमारा जो लास्ट वाला ऑप्शन है जिसमें लिखा ओनली ऑब्जेक्टिव, वो हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि बाकी जो ऑप्शंस हैं उसमें क्या हो सकता है, जो मेमोरी और अंडरस्टैंडिंग के हैं या अंडरस्टैंडिंग और एप्लीकेशन के हैं, उसमें स्टूडेंट्स की थिंकिंग, क्रिटिकल थिंकिंग और अंडरस्टैंडिंग अलग-अलग हो सकती है। हो सकता है सारे स्टूडेंट्स जो हैं अपनी अपनी समझ के हिसाब से आंसर लिखें, तो टीचर जब चेक करेगा तो किसको कम मार्क्स मिल रहे हैं, किसको ज़्यादा मिल रहे हैं, क्या क्राइटेरिया है चेक करने का, वो क्राइटेरिया अलग-अलग रहेगा। तो इससे क्या हो जाएगा कि बायसिंग के एक तो चांसेस रहेंगे कि बायसिंग हो सकती है या वैलिडिटी नहीं रहेगी। तो लास्ट वाला ऑप्शन है that is the correct option. Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।